आज आषाढ़ शुक्ल नवमी मंगलवार 27 June 2023 है।
नमामि यमुनामहं सकलसिद्धिहेतुं मुदा। मुरारिपदपङ्कज स्फुरदमन्दरेणुत्कटा।
जय श्री कृष्ण। आप देख रहे हैं Divya Shankhnaad. मैं भाविका जोशी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ।
यह प्रभु Shrinathji की नगरी का चौपाटी बाजार है। समय प्रभु श्री जी के उत्थापन के दर्शनों का है, अर्थात सायंकाल 4 बजे के पश्चात का। संदर्भ यह है कि आज भी प्रातःकाल से बादल तो छाए हुए थे, परंतु बारिश 4 बजे के आसपास प्रारंभ हुई, लेकिन आज बारिश थोड़ी भारी थी और यह अभी भी जारी ही है। उल्लेखनीय यह भी है कि इन दिनों प्रभु श्री जी की नगरी ही नहीं, समग्र मेवाड़ क्षेत्र में भी मानसून की अच्छी खासी बारिश हो रही है। इसके कारण Nathdwara के पास स्थित नंद संबंध बांध छलक तो कल ही गया था, लेकिन आज इस पर चादर चलने लग गई है और अब यहाँ से बहने वाला पानी बनास अर्थात यमुना स्वरूपा नदी पर पहुँच गया है और बनास नदी भी ओवरफ्लो हो गई है। मानसून अभी प्रारंभ ही हुआ है, लेकिन Nathdwara को जलापूर्ति करने वाले सभी जलाशय पूर्ण रूप से भर गए हैं। यदि आप Nathdwara आ रहे हैं तो थोड़ी सावधानी रखें। जय श्री कृष्ण।
आइए Pushtimarg के प्रधान पीठ Nathdwara स्थित Shrinathji मंदिर से आज के श्रृंगार, राग व भोग सेवा सहित प्रभु के दर्शन करते हैं।
प्रभु श्री जी की सेवा प्रणालिका के अनुसार इन दिनों आषाढ़ मास की सेवाएं चल रही हैं, जिसके तहत आज की तिथि का कोई नियत श्रृंगार नहीं होने के कारण प्रभु श्री गोवर्धन धरण की प्रेरणा और तिलकाय श्री की आज्ञा से ऐच्छिक श्रृंगार धराए गए हैं। हल्का सा भाव कीर्तन का अवलोकन करते हैं।
सखीरी घन तो गरजन लाग, सखी री घन तो गरजन।
दर्शन प्रारंभ करने से पहले आइए निकुंज नायक प्रभु श्री गोवर्धन नाथ जी के श्री चरणों में दंडवत प्रणाम करते हैं और श्री चरणों से ही प्रभु के दर्शन प्रारंभ करें तो आज प्रभु को आभरण से मिलुआ नूपुर, पेंजनिया और बिछियाँ धराई गई हैं। अब परम मंगलकारी प्रभु श्री जी के सुंदर मुखारविंद के दर्शन करते हैं। बाल पर तिलक, चिबुक पर हीरा और नकवेसर नित्य की भांति प्रभु ने धारण किए हुए हैं। प्रभु के अधरों पर मंद मुस्कान है जो बरबस ही मन मोह रही है और अपने अध खुले नेत्रों से मानो प्रभु हम पर कृपा दृष्टि डाल रहे हैं। इस अलौकिक और सम्मोहित कर देने वाले प्रभु श्री जी के मुखारविंद के दर्शन के पश्चात आइए प्रभु ने अपने भक्तों को उनके भावों के अनुसार किन किन रूपों में धारण किया है दर्शन करते हैं। श्री जी के पार्श्व भाग में आज केसरी रंग की मलमल की पिछवाई सजाई गई है। विशेषता यह है कि यह पिछवाई रुपहरी जरी की किनारी के हाशिया से सुसज्जित है। पिछवाई के अलावा प्रभु के समक्ष गादी, तकिया एवं चरण चौकी पधराई हुई है, जिन पर श्वेत वस्त्रों की बिछावट की गई है। इनके अलावा तीन पड़घा जी भी प्रभु के समक्ष पधराए हुए हैं। इनमें से एक पर बंटा जी, दूसरे पर झारी जी एवं एक अन्य पड़घा जी पर शीतल जल से भरा हुआ माटी का कुंजा पधराया हुआ है। गादी पर ही सुगंधित गुलाब जल से भरी हुई दो गुलाबदानियां पधराई हुई हैं। प्रभु के समक्ष एक चांदी का रथ पधराया हुआ है और चर्वित तांबुल की सेवार्थ चांदी की दृष्टि जी पधराई हुई हैं। अब प्रभु श्री जी को आज जो वस्त्र अंगीकार करवाए गए हैं उनके दर्शन करते हैं। आज प्रभु को केसरी रंग के प्राचीन सेला वाले वस्त्र धराए गए हैं। वस्त्रों के प्रकार में प्रभु को आज धोती और उसके साथ पटका धराया हुआ है। यह दोनों ही वस्त्र रुपहरी जरी की किनारी से सजे हुए हैं। आज भी ठाड़े वस्त्र नहीं धराए गए हैं, इसलिए पीठिका जी के संपूर्ण दर्शन हो रहे हैं। प्रभु श्री जी को आज धराए गए श्रृंगार एवं आभरणों के दर्शन करें तो आज प्रभु को छोटा अर्थात कमर तक का उष्णकालीन हल्का श्रृंगार धराया गया है, जिसके तहत कंठहार, बाजूबंद, पौची, हस्त सांखला, कड़े, मुद्रिकाएं आदि सभी आभरण प्रभु को आज मोतियों से सिद्ध किए हुए धराए गए हैं। श्री मस्तक पर प्रभु ने जिनको धारण किया है, आइए उनके दर्शन करते हैं। आज प्रभु ने केसरी रंग की ही मलमल की छज्जेदार पाग धारण की है। पाग के ऊपर आभरण से मिलवा ही सिरपेच धराया हुआ है और सिरपेच पर प्रभु को आज सीधी चंद्रिका धराई गई है, जिसके साथ मोतियों से सिद्ध की हुई लोम भी धराई है। बाईं ओर शीश फूल धराए हुए हैं। श्री कर्ण के श्रृंगारों में प्रभु को आज आभरण से मिलवा मोतियों के ही कर्ण फूल धराए गए हैं। फूल घर की सेवा के तहत प्रभु को आज गुंजा माला के साथ श्वेत, गुलाबी एवं तुलसी के पत्तों की रंग बिरंगी फूल पत्तियों की कलात्मक थाग वाली दो माला जी धराई गई हैं, तो दो माला जी प्रभु को हमेल की भांति भी धराई गई हैं। प्रभु के श्री कर्ण, श्री मस्तक एवं श्री हस्त पर पुष्पों से सिद्ध किए हुए सुंदर छोगा जी भी धराए गए हैं। श्री हस्त में प्रभु के आज तीन कमल की कमल छड़ी धराई गई है। वेणु जी आज प्रभु को जीने लहरिया वाले धराए गए हैं। कटी पर प्रभु को आभरण से मिलवा ही जीने लहरिया वाले वैत्र जी धराए गए हैं। और खेल के साज में प्रभु के समक्ष आज पट उष्ण काल का और गोटियां हकीक की पधराई गई हैं, परंतु हकीक की यह गोटियां आज छोटी वाली हैं। इन सभी वस्त्र, साज, श्रृंगार एवं आभरणों से अलंकृत प्रभु की छवि अद्भुत लग रही है। इस अलौकिक छवि का प्रभु को अवलोकन करवाने के लिए नित्यवत चांदी वाली आरसी दिखाई गई है। और जिन कीर्तनों के भाव से प्रभु की अष्टयाम सेवा होती है, आइए उनका अवलोकन करें। मंगला में लाल माई बांधे कसुम्बी पाग, राजभोग में नयो नेह नयो मेह, आरती में ब्रज में रतन राधिका गौरी, शयन में दो जन बैठे कुंज सुहाई, मान के पद में प्यारी के गावत कोकिला, पोड़वे के पद में रंग महल गोविंद पोढ़े। कीर्तनों का प्रभु के सन्मुख गायन किया जा रहा है। श्री जी सेवा का अन्य सभी क्रम नित्य अनुसार हो रहा है, जिसमें दूध, दही एवं अन्य सामग्रियां जो दूध घर में सिद्ध होती हैं उनका भोग अरोगाया जाता है। तो प्रभु के बाल भोग में सिद्ध होने वाली अनसखड़ी सामग्रियों का भोग विशेष रूप से राजभोग में अरोगाया जाता है। तो रसोई में सिद्ध होने वाली सखड़ी की सामग्रियों का भोग भी प्रभु को अरोगाया जा रहा है। और शाक घर में सिद्ध होने वाली विशिष्ट सामग्रियां भी अरोगाई जा रही हैं। विशेष में प्रभु को जन्माष्टमी तक 3 दिन अंकुरित दालों का और 3 दिन अंकुरित छुकी हुई दालों का विशेष भोग अरोगाया जाता है। और संध्या के भोग में प्रभु को मौसमी फलों का भोग भी नियमित अरोगाया जाता है। पानघर की सेवा के तहत प्रभु को तांबूल बीड़ा नित्यवत अरोगाए जाते हैं। मंगला, राजभोग और संध्या आरती दर्शनों में प्रभु की आरती उतारी जाती है। प्रभु श्री जी की अष्टयाम सेवा तिलकायत श्री के सानिध्य में सुखेन संपन्न हो रही है और सभी दर्शन आनंदपूर्वक हो रहे हैं।
क्योंकि अब प्रभु श्री जी की वर्षाकालीन सेवा हो रही है, अतः राग मल्हार के पद गाए जाते हैं और आषाढ़ शुक्ल पक्ष पूर्णिमा तक प्रभु के सन्मुख रथ पधराया जाएगा और तब से ही ठाड़े वस्त्र नियमित धराए जाएंगे। जय श्री कृष्ण।
अब देश विदेश की Pushtimarg हवेलियों से भाव कीर्तन के साथ दर्शन करते हैं।
भीजत आए गेग लाल माई, भीजत आए गे भीजत आए गेग लाल माई, भीजत आए गे। हाथ लकुटिया कामर खोई, हाथ लकुटिया कामर खोई, खूंदत कीच सने है, खूंदत कीच सने लाल माई, भीजत आए गे। निश अंधियारी हाथ नहीं सूझत, निश अंधियारी हाथ नहीं सूझत, पवन जाको रत में है, पवन जाको रत में है।
Surdas Damini के दम के, सूरदास दामिनी के दम के, लखी सामरी दे आए, लखी सामरी देग लाल माई। अभिजत आए गेग लाल माई बीजत आए। निश अंधियारी हाथ नहीं सूझत, निश अंधियारी हाथ नहीं सूझत, पवन झकोरत में, पवन झकोरत मेघ। सूरदास दामिनी के दम के, सूरदास दामिनी के दम के, लखी सामरी देग लाल माई, लखी सामरी देग लाल माई, बीजत आए गेग लाल माई, बीजत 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 आए गेग। सखीरी घन तो गरजन लाग्यो, सखीरी घन तो गरजन, बरखत में अपवन भुइयन सो, अपने मद अनुराग, अपने मद अनुराग।
बोलत मोर पपैया बोलत, बोलत मोर पपैया बोलत। नयो विरह तन जाग्यो, नयो विरह तन जाग्यो। हम बिछुरी बैठी भव नन में, हम बिछुरी बैठी भव नन में। यह रगत रस पाग्यो, यह रगत रस पाग्यो। सखी री घन तो गरज, यह सुख मानत अपनी ऋतु सो, यह सुख मानत अपनी ऋतु सो, हमारो हियरा बाग्यो, हमारो हियरा। श्री विठल गिरिधर बिन जाने, श्री विठल गिरिधर बिन जाने। आवत ही इत भा।
आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।